Good morning everyone, by JAIDEVI COMPETITION CLASSES में आप लोगों का स्वागत है। आज है 23 फरवरी 2021। 21 तो से डेली करंट अफेयर की क्लास में जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो हम सब आप सभी के समक्ष डिस्कस करेंगे और उनके बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट्स भी बताएँगे। तो हम शुरू करते हैं अपना ये शॉर्ट नोट। तो चलें चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व चिंतन दिवस किस तिथि को मनाया गया है? विश्व चिंतन दिवस किस तिथि को मनाया गया है? तो इसमें 21 फरवरी, 22 फरवरी, 23 फरवरी या 20 फरवरी। तो इसमें से हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा ये आप लोग बताएँगे। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 22 फरवरी को। 22 फरवरी को विश्व चिंतन दिवस मनाया जाता है। ये गर्ल्स के, गर्ल्स के द्वारा मनाया जाता है। गर्ल्स इसमें अपने भाइयों के प्रति एवं अपने माता-पिता के प्रति चिंता व्यक्त करती हैं और उसके बारे में ही ये विश्व चिंतन दिवस मनाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 20 फरवरी, 21 फरवरी, 22 फरवरी या 23 फरवरी। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 21 फरवरी। 21 फरवरी को मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। तो देखते हैं इसके बारे में। ये अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस ये प्रतिवर्ष 21 फरवरी को भाषाई और सांस्कृतिक विविधता के बारे में जागरूकता बढ़ाने और बहुभाषावाद को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस को ये की घोषणा जो है ये नवंबर 1999 में संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक विज्ञान और संस्कृति संगठन के द्वारा यूनेस्को में की गई थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा में 2002 में इस अपने प्रस्ताव में, प्रस्ताव में दिन की घोषणा का स्वागत किया गया था। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से किस ग्लोबल रेटिंग ने भारत को एफ वाई ट्वेंटी टू में सबसे तेज, सबसे तेजी से बढ़ती उभरती अर्थव्यवस्था में शामिल होने का अनुमान लगाया है? तो इसमें है Standard and Global Rating, Moody's Global Rating, US Global Rating या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, स्टैंडर्ड ग्लोबल रेटिंग। इसमें भारत को एफ वाई ट्वेंटी टू में सबसे तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था में शामिल होने का अनुमान लगाया है किसने? स्टैंडर्ड ग्लोबल रेटिंग ने। तो इसके बारे में देख लेते हैं ये क्या है स्टैंडर्ड ग्लोबल रेटिंग। तो स्टैंडर्ड ग्लोबल रेटिंग वर्ष जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? 1860 में। संस्थापक हैं हेनरी वर्नम पुअर और इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क शहर यूएसए में।
इसके प्रमुख लोग हैं जॉन जॉन बेरेसफोर्ड। और उद्योग क्या है? तो उद्योग है वित्तीय सेवाएं। ये जो कंपनियों को है ये देखती है कि कौन से मतलब कंपनी इसमें मतलब अच्छी चल रही है, उसके बारे में ये जानकारी प्रदान करती है। नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में किस शहर में श्री गुरु रविदास विश्व महा महापीठ राष्ट्रीय अभियान आयोजित किया गया है? दिल्ली, लक्षद्वीप, तमिलनाडु या गुजरात? तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा option number A, Delhi. Delhi हमारे इसमें सही हो जाएगा। तो देख लेते हैं इसके बारे में। श्री गुरुदार श्री गुरु रविदास के बारे में। श्री गुरु रविदास पंद्रह से सोलहवीं शताब्दी के दौरान कवि, संत, समाज सुधारक और भक्ति आंदोलन के रविदास धर्म के संस्थापक की आध्यात्मिक शख्सियत थे। उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, मुख्य रूप से पंजाब, हरियाणा के एक गुरु शिक्षक के रूप में प्रतिष्ठित थे। रविदास का जीवन अच्छी तरह से ज्ञात नहीं है। विद्वानों का कहना है कि उनका जन्म पंद्रह सौ चौदह सौ पचास ईस्वी में हुआ था और पंद्रह सौ बीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। गुरु रविदास को रविदास को रैदास के नाम से भी जाना जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एनटीपीसी ने किस इंटरसिटी रूट पर अपनी पहली प्रीमियर हाइड्रोजन फ्यूल बस सेवा शुरू करने की योजना बना रही है? तो दिल्ली जयपुर है, दिल्ली कोलकाता है, दिल्ली जय चेन्नई जयपुर है या रांची रायपुर रांची है। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा ही हो जाएगा? तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, दिल्ली और जयपुर। दिल्ली और जयपुर के रूट पर ये एनटीपीसी है जो पहली अपनी हाइड्रोजन फ्यूल बस सेवा शुरू कर रही है। तो देखते हैं इसके बारे में। तो क्या है थर्मल कॉरपोरेशन एनटीपीसी के बारे में? तो इसकी स्थापना है सात नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर, मुख्यालय नई दिल्ली, भारत। अध्यक्ष हैं अध्यक्ष और एमडी गुरदीप सिंह और ऑनर है भारत सरकार। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किस मंत्री ने डिजी लॉकर के साथ पासपोर्ट सेवा को एकीकृत करने वाली एक नई योजना शुरू की है? तो इसमें हमारा ऑप्शन है सुब्रमण्यम जयशंकर, गिरिराज सिंह, रामकुमार रामकुमार सिंह, मुरलीधरन। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा इसमें कौन सही हो जाएगा? तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा सुब्रमण्यम जयशंकर। कौन है? सुब्रमण्यम जयशंकर ने ये शुरू किया है। ओके, पासपोर्ट डिजी लॉकर के सेवा के साथ में ये हमारी सेवा शुरू की है। किसने किसने शुरू की है? एस जयशंकर ने शुरू की है। ओके, किसने शुरू की है? एस जयशंकर ने शुरू किया है डिजी लॉकर के साथ में। तो कौन है हमारे ये?
किसने शुरू किया है? तो ये हमारा शुरू किया है, थोड़ा इसमें करेक्शन करना है, तो ये करेक्शन है यहाँ पे, ये न, ये ना हो के हमारे बी मुरलीधरन हो जाएंगे। कौन है? बी मुरलीधरन ने पासपोर्ट सेवा को एकीकृत करने वाली एक नई योजना शुरू की है। किसने शुरू की है? बी मुरलीधरन ने। किसने शुरू की है? बी मुरलीधरन ने। किसने शुरू की है देख लेते हैं। तो हमारे बी मुरलीधरन ने शुरू की है। तो डिजी लॉकर के बारे में देख लेते हैं। प्रारंभिक रिलीज दिसंबर 2015, ओके। भंडारण एक जीबी तक इसमें हो सकता है और निर्मित है डिजिटल इंडिया पहल के अंतर्गत। किसके अंतर्गत? डिजिटल इंडिया पहल के अंतर्गत ये निर्मित है। और डेवलपर्स हैं इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। किसके द्वारा हुआ है? इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा इसका हुआ है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में भारत, हाल ही में भारत ने किस हिंद महासागर देश के साथ समुद्री क्षमताओं को बढ़ावा देने के लिए 50 मिलियन डॉलर रक्षा एलओसी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो फ्रांस है, स्वीडन है, मालदीव है, नॉर्वे है। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। कौन सा है? ऑप्शन नंबर तीन मालदीव। मालदीव हमारा इसमें सही हो जाएगा। कौन सही हो जाएगा? मालदीव हमारा इसमें सही हो जाएगा। तो देखते हैं इसके बारे में। तो मालदीव के बारे में देख लेते हैं। मालदीव की राजधानी हो जाएगी माले और इसकी मुद्रा है मालदीवियन रूबी रूफिया और इसकी जो प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट मतलब राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलह सोलह सोलही सोलही हैं इसकी कौन राष्ट्रपति। और यहाँ किस महाद्वीप में है? एशिया महाद्वीप में। इसकी स्थिति है हिंद महासागर में इसकी स्थिति है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, व्यापारियों को डिजिटल लेन देन के बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने के लिए योनो मर्चेंट ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसमें है Union Bank of India, S B I, I I I C I, I C I या एच डी एफ सी। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा option number B. Option number B हमारा कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी है S B I. S B I के अंतर द्वारा ये शुरू किया गया है। तो देख लेते हैं इसके बारे में। भारत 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 के सबसे बड़े ऋणदाता भारतीय स्टेट बैंक के सहायक कंपनी एसबीआई पेमेंट व्यापारियों को कम लागत वाली डिजिटल भुगतान अवसंरचना प्रदान करने के लिए योनो मर्चेंट ऐप लॉन्च करेगी। योनो मर्चेंट ऐप व्यापारियों को भुगतान डिजिटीकरण का विस्तार करेगा। एसबीआई ने अगले दो वर्ष में पूरे खुदरा और उद्यम क्षेत्र के लिए 20 मिलियन संभावित व्यापारियों को लक्षित करने के लिए कम लागत में स्वीकृत किया है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सिंगापुर को 20 टन काला नमक और चावल की खेत की खेती किस राज्य द्वारा निर्यात की जाएगी? तो ये खेती नहीं है, ये खेप है। क्या है?
खेप, ये है खेप, क्या हो जाएगा ये? खेप हो जाएगा थोड़ा, सॉरी। मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब, उत्तर प्रदेश। तो ये किसके द्वारा दिया जाएगा? उत्तर प्रदेश के द्वारा दिया जाएगा। ओके, किसके द्वारा? उत्तर प्रदेश के द्वारा दिया जाएगा। तो देख लेते हैं इसके बारे में। तो काला नमक या चावल, इस चावल को शुद्ध, इस चावल को बुद्ध चावल भी कहा जाता है। यह भारत के, यह भारत में उगाए जाने वाले सुगंधित चावलों की बेहतरीन किस्मों में से एक है, <clears throat> किस्मों में से एक है। मुख्य रूप से देवरिया, गोरखपुर, कुशीनगर, गोंडा, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, संत कबीर नगर, बहराइच, श्रावस्ती आदि में खेती की जाती है। भौगोलिक संकेत का दावा भी है। यह इस क्षेत्र में समान जलवायु साझा करते हुए कर, साझा करती है। तो नेक्स्ट देखते हैं इसके बारे में, उत्तर प्रदेश के बारे में। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ, इसके <clears throat> इसकी राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। लोकसभा सीटें अस्सी हैं, राज्यसभा सीटें इकतीस, विधानसभा सीटें हैं चार सौ चार और विधान परिषद की सीटें हैं सौ। यहाँ का एक राष्ट्र मात्र राष्ट्रीय उद्यान है दुधवा नेशनल पार्क। कौन सा है? दुधवा नेशनल पार्क है यहाँ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मध्य प्रदेश के सीएम ने नर्मदापुरम के रूप में राज्य के किस शहर का नाम बदलने की घोषणा की है? होशंगाबाद, इंदौर, जबलपुर, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा option number A, Hoshangabad. Hoshangabad का नाम बदलकर नर्मदापुरम रखने की घोषणा की है। ठीक है, घोषणा की है। तो चलते हैं इसके बारे में देखते हैं। तो मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, यहाँ की राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। लोकसभा सीटें उनतीस हैं, राज्यसभा सीटें ग्यारह और विधानसभा सीटें हैं दो सौ तीस। यहाँ के राष्ट्रीय उद्यान हैं तो देख लेते हैं कौन कौन से हैं। सतपुड़ा, संजय, माधवगढ़, कान्हा, जीवाश्म, दिनसौर, जीवाश्म, बांधवगढ़, इंदिरा प्रियदर्शनी, पेंच आदि, पन्ना, वन विहार, ये कई यहाँ जो राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ पर हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य सरकार के मंत्रिमंडल ने मिशन लाल लाल लकीर लाल लकीर को मंजूरी दी है? तो गुजरात, पंजाब, हरियाणा, छत्तीसगढ़। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा ही हो जाएगा? तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर बी सही है, पंजाब। पंजाब के सरकार ने लाल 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 लकीर मिशन शुरुआत की है। तो चलते हैं देखते हैं इसके बारे में। पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़। यहाँ के राज्यपाल हैं बीपी सिंह बदनौर। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं अमरिंदर सिंह। लोकसभा सीटें तेरह, राज्यसभा सीटें सात और विधानसभा सीटें एक सौ सत्रह हैं। कितनी हैं? एक सौ सत्रह सीटें हैं। तो देख लेते हैं <coughs> देख लेते हैं इसके बारे में। तो पंजाब मंत्रिमंडल ने हाल ही में मिशन लेक लाल लकीर कार्यान्वयन को मंजूरी दी है, जिसका उद्देश्य है ग्रामीणों को संपत्ति अधिकार और राज्य भर में गांव, सभी गांवों में, सरकारी विभागों में, संस्थानों में, बैंकों में उपलब्ध कराया जा सके। इस इस लाल लकीर के संदर्भ में गांव में आबादी बस्ती का हिस्सा इसका उपयोग गैर गैर कृषि उद्देश्यों के लिए किया जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट हमारा इसमें है, नेक्स्ट इसमें हमारा हो जाएगा, नेक्स्ट चीज़ की देख लेते हैं, इसके बारे में एक दूसरा भी यहाँ योजना चल रही है, हर घर नल हर घर जल अभियान के तहत जल जीवन मिशन के उद्देश्यों को कामकाज के, के बारे में सभी प्रतियोगिता और शिक्षित जागरूकता करने के लिए यह साप्ताहिक टीवी कार्यक्रम जल है तो कल, जल है तो तान कल है प्रसारित किया जाएगा। 21 फरवरी को यह कार्यक्रम रविवार को शाम साढ़े पाँच बजे से जालंधर जालंधर डीडी पंजाबी और शाम सात बजे इंडिया रेडियो जालंधर एयर पर प्रसारित किया जाएगा। यह हमारी दूसरी योजना है पंजाब से ही संबंधित। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन हाल ही में किस राज्य में किया गया? तो डिजिटल देख लेते हैं कि देश के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन हाल ही में किस किस राज्य द्वारा किया गया है? तो इसमें है केरल, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो देख के बताएँ। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, केरल। केरल के द्वारा ये शुरू किया गया है डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन। तो देख लेते हैं केरल की। केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। यहाँ के राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान, मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन। लोकसभा सीटें बीस, राज्यसभा सीटें नौ, विधानसभा सीटें एक सौ चालीस। यहाँ के राष्ट्रीय उद्यान हैं अन्नामुडाई सोलह, एर्नाकुलम, कट्ठी मट्ठी कट्टम, पावाकुदम, पेरियार, साइलेंट वैली। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बायो एशिया 2021 का अठारहवां संस्करण किस शहर में ऑनलाइन आयोजित किया गया है? तो ऑनलाइन आयोजित किया गया है हैदराबाद, उड़ीसा, केरल, जयपुर। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही है ए, हैदराबाद। हैदराबाद के द्वारा ये संस्करण आयोजित किया गया है बायो एशिया। चलते हैं, देखते हैं इसके बारे में। बायो एशिया का अठारहवां संस्करण 22 से 23 फरवरी 2021 को आयोजित किया गया है। यह उद्योग वाणिज्य और मंत्री के टी रामाराव और सोमवार को इस कार्यक्रम को लिए लोगो, वेबसाइट को थीम, इसकी थीम है move the need, move the need का अनावरण किया गया है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, महिला अंतर्राष्ट्रीय ओपन 2020 किसने जीता है? महिला अंतर्राष्ट्रीय ओपन 2020 किसने जीता है? तो इसमें से हम ऑप्शन देखते हैं, Victoria Azarenka, Naomi Osaka, Serena Williams, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से हमारा ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा? तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा नाओमी ओसाका। नाओमी ओसाका ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 जीता है। चलते हैं, देखते हैं इसके बारे में। नाओमी ओसाका जापान की रहने वाली हैं, ये टेनिस खिलाड़ी हैं। 20 फरवरी 2021 को अपना चौथा ग्रैंड स्लैम खिताब इन्होंने जीता है। ओके, ओसाका ने चार बार ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है, ऑस्ट्रेलिया ओपन दो हज़ार ये 2021 से और 2019 में, और दो यूएस ओपन शीर्षक 18 और 20 जीते हैं। पुरुषों पुरुषों के एकल फाइनल में नोवाक जोकोविच ने अपने चौ अपने नौवें ऑस्ट्रेलियाई ओपन मुकुट और कुल मिलाकर अट्ठारहवें मेजर ग्रैंड स्लैम का दावा किया। उन्होंने डेनियल डेनियल मेदवेदेव को हराया था। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेज़बानी कौन करेगा? खेलो इंडिया गेम की मेज़बानी कौन करेगा? तो ऑप्शन इसमें देख लेते हैं, कर्नाटक, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़, उड़ीसा। तो इसमें हमारा है सही हो जाएगा Karnataka. Karnataka Khelo India university games की मेज़बानी करेगा। ओके, चलते हैं, तो चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में इस्तीफा दिया है? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में इस्तीफा दिया है? तो इसमें देख लेते हैं, गोवा, पांडिचेरी, उड़ीसा, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से हमारा सही हो जाएगा पांडिचेरी। पांडिचेरी के राज, के राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है। ओके, तो thanks for watching my JAIDEVI COMPETITIVE CLASSES। आप लोग पढ़ें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें, सब्सक्राइब भी करें। Okay, thank you, thank you for watching.